हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि काफ़ी सारे नए स्टूडेंट्स हैं जो SBI clerk 2021 के notification का इंतज़ार कर रहे हैं और काफ़ी सारे पुराने स्टूडेंट्स ऑलरेडी RRB PO के फाइनल रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का rrb clerk में सिलेक्शन हो गया है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स SBI PO, ibps PO के इंटरव्यू दे रहे हैं और बहुत सारे पुराने स्टूडेंट्स भी हैं जिनका आरआरबी में, एसबीआई में, आईबीपीएस में सिलेक्शन नहीं हो पाया है, तो उनका भी फुल फोकस sbi clerk 2021 के एग्ज़ाम पर है। और बार-बार एक ही चीज़ पूछ रहे हैं कि सर आखिर sbi clerk 2021 का notification कब तक आ जाएगा। अगर sbi clerk की बात कर लें तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ सुनने में आ रही है कि जो SBI clerk pre exam है वो भाई मई के मंथ में या जून के मंथ में कंडक्ट हो जाएगा। और कहीं ना कहीं अगर यहाँ से देखा जाए तो बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि मार्च का महीना स्टार्ट हो गया है और notification देखने को नहीं मिला। अगर मार्च के महीने में लास्ट तक अगर notification आता है तो जो आपका एग्ज़ाम है वो मई के महीने में आपका कंडक्ट हो जाएगा और अप्रैल में अगर notification आता है तो जून में आपका प्री एग्ज़ाम हो जाएगा। अब ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि सर जो नोटिस आया है एसबीआई अप्रेंटिस के लिए कि जो जनवरी में एग्ज़ाम होना था वो डिले हो गया है अप्रैल तक, तो क्या इसका कोई इम्पैक्ट पड़ेगा sbi clerk के notification पर या एग्ज़ाम पर? बिल्कुल उसका कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। और कहीं ना कहीं अगर एसबीआई अप्रेंटिस का एग्ज़ाम अप्रैल में होता है तो बिल्कुल अच्छे चांस है कि मई के महीने में और जून के महीने में आपका sbi clerk का जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट हो जाए। तो यहाँ से यही उम्मीद है कि मार्च का महीना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट्स के लिए, चाहे वो नए हों चाहे वो पुराने हों। पुराने स्टूडेंट्स के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ से RRB PO का फाइनल रिजल्ट देखने को मिलेगा, एसबीआई पीओ का फाइनल रिजल्ट देखने को मिलेगा, 1 अप्रैल में आईबीपीएस पीओ और ibps clerk का फाइनल रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो पुराने स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और नए स्टूडेंट्स के लिए और जो sbi clerk का इंतज़ार कर रहे हैं notification, उनके लिए भी इम्पोर्टेंट हो सकता है मार्च का महीना। लास्ट तक sbi clerk का notification देखने को मिल सकता है या अप्रैल के जस्ट स्टार्टिंग में आपको sbi clerk का notification देखने को मिल जाएगा। अब जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनकी तैयारी तो इतनी तो है कि वो प्री एग्ज़ाम के लिए, अ, प्रिपेयर हैं, लेकिन जो नए स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने, जिन्होंने अभी शुरुआत की है तैयारी, तो उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है कि आप बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कीजिए और बिल्कुल आपको अच्छे लेवल तक पढ़ाई करनी है। अगर आपको फाइनल सिलेक्शन लेना है तो आपको पहले से प्रिपेयर रहना पड़ेगा। आप ये नहीं सोच सकते कि एग्ज़ाम डेट आ जाए, notification आ जाए, उसके बाद हम तैयारी करेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं जब notification आ जाता है तो आपको ये नहीं पता कि कितना टाइम आपको एग्ज़ाम के लिए मिल रहा है, क्योंकि ये एसबीआई है तो कुछ ना कुछ सरप्राइज़ देखने को मिलता है। इसलिए आप ये नहीं सोच सकते कि notification आएगा उसके बाद हमें एक महीने डेढ़ महीने का समय मिल जाएगा। इसलिए आप पहले से तैयारी कीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।